हेलो सो नमस्कार दोस्तों, आपके अपने यूट्यूब चैनल pharmacy baba में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी आयुर्वेदिक दवाई के बारे में जिसका उपयोग लंपी रोग में किया जाता है दोस्तों, जो कि आजकल हम देख रहे हैं, चाहे गांव हो या फिर शहर हो या फिर बड़ी सिटी हो, जहां कहीं भी आप नज़र पसार के देखोगे तो आपको लंपी रोग से ग्रसित पशु काफ़ी हद तक आपको देखने को मिलने वाले हैं दोस्तों, चाहे वो गाय हो या फिर जो बैल हो। इसके अलावा इसका जो असर होता है वो भैंस में या फिर भैंसों में, इसके अलावा बकरियों में भी आपको देखने को ये मिलता है दोस्तों। उसी से जुड़ी मैं आपको एक ऐसी आयुर्वेदिक दवाई के बारे में आपको बताने वाला हूँ जो काफ़ी हद तक पशुओं के लिए काफ़ी कारगर साबित हो रही है दोस्तों। और इसकी एमआरपी रेट भी कुछ ज़्यादा नहीं है दोस्तों, आपके खर्चे से बहुत ही कम आपको देखने को मिलेगी दोस्तों। आज हम बात करेंगे पशुओं को जो लंपी रोग से दूर रखती है और यह होम्योपैथिक औषधि होती है दोस्तों, जो खर्च में बहुत ही कम होते हैं दोस्तों। पशुओं को अधिकतर लंपी रोग होता है, वो स्किन डिजीज की बीमारी लगती रहती है दोस्तों, ठीक है। यह गंभीर बीमारी हो सकती है अगर इसकी रोकथाम नहीं की जाए, इसलिए आज हम बताएंगे आपको ऐसी होम्योपैथिक पशु औषधि होमिस्टोनिक या फिर मेरीगोल्ड एल एस डी पच्चीस किट के बारे में, ठीक है। इसके बारे में आपको पूरी डिटेल से जानकारी देने वाला हूं और इसका इस्तेमाल करने से जो कोई परेशानी भी आपको नहीं होगी दोस्तों, इसका आपको ध्यान रखना है दोस्तों, इससे किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी आपको नहीं होगी। कई किसान भाइयों व पशुपालकों को अपने पशुओं को लेकर काफ़ी हद तक चिंतित है, क्योंकि आए दिन उन्हें कोई ना कोई बीमारी लगती रहती है, जिसमें से एक है lumpy skin disease. अब आप सोच रहे होंगे कि ये रोग क्या है, इसकी रोकथाम कैसे करें, इसलिए हम या फिर मैं आपको होमेस्टोन मेरीगोल्ड एल एस डी पच्चीस किट के बारे में आपको राय दूंगा दोस्तों, जो काफ़ी हद तक कारगर होगी दोस्तों, ठीक है। जानकारी मैं आपको बताऊंगा, इसमें जो रोग का विजय पाया जाता है, पाए जाने वाला सक्षम दर्शन, यह lumpy skin disease homeopathic पशु औषधि है जिसका इस्तेमाल के बारे में बताने वाला हूं। जैसा कि ये पहले हम बात करेंगे कि क्या होती है lumpy skin disease. यह lumpy skin disease एक विषाणु जनित रोग है जो मच्छर के किलर या फिर पिस्सू के काटने से एक दूसरे की बाल्टी से, यानी कि बाल्टी से ही से पशुओं के या फिर एक दूसरे को पानी पिलाने से फैलता है दोस्तों। यानी कि मुख्य बात इसमें एक ही है कि ये मच्छर के या फिर जू के या फिर अन्य मक्खी के काटने से ये फैलता है। वैसे अगर किसी पशु को ऐसी स्थिति से ग्रसित है तो उसको एक दूसरे की यानी पानी पिलाने की जो पात्र होता है उसमें न पिलाए दोस्तों, ऐसे भी ऐसा फैलता है। लंपी त्वचा जो रोग होता है वो एलएसडी का एक वायरस है जो भेड़ और बकरियों में होने वाला पॉक्स वायरस के जैसा होता है।
जिसमें पशु की त्वचा छोटी छोटी गांठें हो जाती हैं और यह बीमारी आपको देखने को ज़्यादातर मिलती थी पहले अफ्रीका, दक्षिणी एशिया, यूरोपीय व मध्य एशिया में पाई जाती थी। ठीक है, इसके अलावा मैं बताऊंगा लंपी किन किन पशुओं में होती है स्किन डिजीज। ज़्यादातर यह बीमारी गाय, बैल, भैंस, भैंसा जैसे बड़े जानवरों में काफ़ी तेज़ी से फैलती है। अब मैं आपको बताऊंगा ये फैलती कैसे है। वैसे मैंने बता दिया कि ये मच्छर और मक्खियों और जूं के साथ पशुओं की लार और दूषित जल व भोजन के माध्यम से ये फैलती है। इसके अलावा lumpy skin disease के लक्षण क्या क्या होते हैं, लक्षण के बारे में हम बात करें तो बुखार आना, लार पड़ना या फिर आंखों से आंखों से नाक से स्रवण होना, यानी कि आंख से पानी आना, नाक से पानी आना, वजन घटना, दूध निकलने में काफ़ी ज़्यादा गिरावट आ जाना, पूरे शरीर पर कुछ या कठिन कठोर या फिर दर्दनाक नूडल्स दिखाई देते हैं, जो त्वचा के घाव कई दिनों या महीनों तक बने रह बने हो सकते हैं। आपको क्षेत्रीय लंपिस नोड सूज जाते हैं और कभी-कभी एडिमा उदर और बिस्केट क्षेत्र में आसपास विकसित हो जाती है। कुछ मामलों में यह नर और मादा या फिर लंगड़ापन, निमोनिया, गर्भपात या बांझपन का कारण भी हो जाता है। अब हम बात करेंगे अंत में जो होम्योस्ट पी पी ड्रॉप्स होती है वो इसमें मिली होती है। होम्योक्स पी ड्रॉप्स 25 प्लस मेरीगोल्ड एंटीसेप्टिक स्प्रे, ये दो का एक किट आती है। ठीक है, एक आती है ड्रॉप और एक आती है स्प्रे। अब मैं बताऊंगा होरिनोस्ट मेरीगोल्ड एलएसडी किट में जो lumpy skin disease व अन्य वायरस से प्रति रोग प्रति यानी प्रतिरोग प्रतिरक्षा क्षमता बढ़ाने हेतु बेहतरीन और कारगर होम्योपैथिक पशु औषधि है, जिसके पिलाने हेतु आपको होम्योपैथी की 25 ड्रॉप न 25 तथा घाव पर स्प्रे करने हेतु मेरीगोल्ड एंटीसेप्टिक स्प्रे आता है। इसके अलावा इस दवा को पिलाने से 10 से 15 दिनों में पशु का घाव ठीक हो जाता है और मेरीगोल्ड एंटीसेप्टिक स्प्रे पशु के घाव के पस पर रगड़ने से यानी कि पस नहीं पड़ने देता है। यदि किसी कारण से पस पड़ भी जाए तो यह दवा घाव को जल्दी ही ठीक कर देती है। अब हम बात करने वाले इसके कोर्स के बारे में, तो इसका कोर्स कम से कम 15 से 20 दिन का होता है। ठीक है, इसको देने का तरीका क्या होता है, होम्योस्टिक मैरीगोल्ड एलएसडी किट जो होती है दो दवा होती है इसमें। पहली दवा होम्योस्टिक डी ड्रॉप्स होती है जो 25 होती है, जो पशु को दिन में कम से कम तीन बार 20 से 25 बूंद रोज पिलाएं। और दूसरी दवा मेरीगोल्ड एंटी स्प्रे जो पशु के घाव पर स्प्रे करना चाहिए। ये कोर्स आपको 15 से 20 दिन में करना है। इसके अलावा खुराक के बारे में बात करें, इसको दिन में तीन बार देना है। और मेरीगोल्ड स्प्रे आता है उसको, जैसे कि मेरीगोल्ड स्प्रे को जिस पशु पर घाव पर स्प्रे कर रहे हैं उसको स्प्रे करने से करने के लिए बोतल को सीधा पकड़ें और 15 से 10 से 15 सेंटीमीटर दूर घाव पर स्प्रे करें, ठीक है। इसकी एमआरपी रेट के बारे में बात करें तो तीन सौ रुपये का एक किट आता है दोस्तों, ठीक है, यानी कि जो ड्रॉप और स्प्रे दोनों का तीन सौ रुपये का एक किट आता है। इसके साथ साथ कैसी होती है लम्पी स्किन की रोकथाम, यह एक वायरस संक्रमण है, इसका कोई इलाज नहीं है वैसे तो, लेकिन द्वितीय जीवाणु संक्रमण से बचने के लिए एंटीबायोटिक्स, एंटी इन्फ्लेमेटरी या एंटीहिस्टामिन दवाएं दी जाती है। होम्योस्टिक मैरीगोल्ड एलएसडी किट 25 lumpy skin यानी त्वचा रोग के अन्य वायरस बीमारियों की प्रतिरोध क्षमता को बढ़ाने हेतु एक बेहतरीन और कारगर होम्योपैथिक पशु औषधि है, जिसका, जिसको, जिसमें पिलाने हेतु होम्योस्टिक पी यानी पी ड्रॉप नए 25 घाव पर स्प्रे करने हेतु मैरीगोल्ड एंटी स्प्रे होता है, जिसको कैसे देना चाहिए इसके बारे में बताऊंगा। देने का तरीका होता है जल्दी या प्रभावी रूप से नतीजे कोशिश करने की होती है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा जीप पर लगाएं दोस्तों होम्योपैथिक औषधि को, ठीक है। धन्यवाद।